वे पहले ट्राइल बोल डाल, ट्राइल बोल नहीं सीधा रियल बोल कली किरकेट यानि भारत का सबसे पसंदीदा खेल यहां हर खिलाडी अपने आपको सचिन से कम नहीं मानता और यहां की हर खिलकी को बस यही डर रहता है कि कब कोई छोटा सचिन कैंद को बल्ले से उसके घर का रास्ता दिखाएगा और उसका नमबर आएगा यहां छोटा हो या बड़ा, हर किसी को किरकेट से इतना ही प्यार है जितना मचली को पानी से होता है या मदुमक्ख्यों को शेहत से जब रविवार के दिन आप घर से निकलेंगे तो हर गली, हर ग्राउंड में आपको खिलाडी ही खिलाडी नजर आएंगे जो या तो खेल में व्यस्त है या गेंद ढूनने में क्योंकि ये गेंद का भी मानूर अपना ही मन है जब चाहे किसी के भी घर जाकर छिप गई और जब चाहे, देखते ही देखते जारी में उजन हो गई और जब लगा कि कुछ हटके किया जाए तो जाकर के गंदे नाले में गिर गई अब निकालने का सिम्मा कौन ले अपनी अपनी टीम चुनने का भी एक अनोगा तरीका है यहाँ जहां दो खिलाडी एक एक करके सबसे मजबूत खिलाडी को चुनते हुए कमजोर तक पहुचते हैं और बैटिंग ओर्डर तै होता है पीट पीछे जी हाँ फीट के पीछे यहाँ एक टपा खाकर भी है अगर गैंद एक हाथ से पकड़ी गई तो आउट माना जाता है और खेल तब तक चलता ही रहता है जब तक घर से बुलावा नहीं आ जाता और ये मच्छो जी कि गली गरकिट है तो गुंडा रास है यहाँ भी एक एमपायर होता है अक्सर किसी ना किसी का छोटा भाई या बेहन होता है जिसे त्वेल्थ मैन के नाम से भी जाना जाता है इस एमपायर से हर वो काम करवाया जाता है जो कोई और करना नहीं चाता क्योंकि सिर्फ एक ओवर के लिए साला कुचु भी करेगा साल भर बारा महीने यही खेल है जो सब खेलते हैं नहीं खेलते तो सिर्फ तब जब भारत का मैच होता है और वो भी इतनी शिद्दत से देखा जाता है कि पूरी गली पटाकों के शोर से भर जाती है जब टेलिवीजन पर भारतिय टीम को चीटते देखते हैं तो अब आप ही बताईए इसे जुनून नहीं तो क्या कहेंगे साहब यह गली किरकिट है भी लुए देलिजन ओार भारत क्राद से जद़ बताद चीटते हैं इन खीत क्राद से देखते हैं